आगोद गीता पर हात रखकर कहता हूं कुम्भरास वालो 11 माई के बाद आप लोग करोर पती बनना सुरू कर दोगे क्योंकि आपके रासी पर परिवर्तन ही कुछ ऐसा हुआ है आपके जीवन में बहुत बड़ा बदलाओ देखने को बिलेगा आपका केरियर आपका नौकरी अच्छा खासा लाब देने वाला है 11 माई के बाद आपकी रासी पर ग्रहन चत्रों ने एर फेर किया है कुम्भरास वालो मैं गीता परहत रखकर कहता हूं 11 माई के बाद अगर कोई सुभकार करोगे तो बहुत भेंकर लाब देखने को मिलेगा नौकरी और बिजनेस ब्यापार केरियर में आप लोगों को अच्छा खासा लाब देखने को मिलेगा सनी भगवान भी आपके रासी पर सोयम घर में रहने वाले हैं और उसके सासा सोयम आपके रासी पर प्रसन भी हुई है इसलिए कमें जै सनी दो अवस लिखिएगा ज्यादा लाब पाना चाते हो तो एक दो लोगों को सेर भी कर देना क्योंकि सनी भगवान की ज्यादा आप लोगों को परचार करना है ताकि आपके जीवन में बहुत भैंकर लाब मिले और मित्रो 11 माई के पाज आपके रासी पर परिवर्तन बनना सुक्र ग्राह कौम भरासी को छोड़कर मेश रासी में प्रवेश करेंगे जिससे आपके रासी पर बहुत भैंकर लाब देखने को मिलेगा ग्रहों की इस्तित बदली है और ग्रहन चत्रू ने एर फेड किया है क्योंकि 11 माई को आपके रासी पर जो परिवर्तन हो रहा है सुक्र ग्रह जब मेश रासी में प्रवेश कर जाएंगे ऐसे में 11 माई के बाद अगर आप कोई काम इस्टार्ट करते हो तो उसमें बहुत भेंकर लाब देखने को मिलेगा कोई भी सुबकार आगर आपको करना है तो 11 माई के बाद करिएगा कुछ भी नई समान लेना है कोई भी कुछ नया गाम करना है तो 11 माई के बाद करोगी बहुत भेंकर लाब देखने को मिलेगा कुम्भरास वालो उसके साथ आपके बिजनेस ब्यापार में भी 11 माई के बाद लाब देखने को मिलेगा इसलिए 11 माई का इंतिजार करिए उसके बाद सुबकार करिए बहुत अच्छा खासा लाब देखने को मिलेगा और एक रिक्वेस्ट आप लोगों सी है सही समय पर अगर सही जानकारी पाना है तो वीडियो को लाइक हमें फोलो आउस्ति करना क्योंकि अच्छे समय पर अच्छी जानकारी मिलती रहती है और अपने दोस्तों के सार जो आपका कुम्भरासी का दोस्त हो जिनका नाम एस अच्छर से शुरू होता है उन लोगों को ये वीडियो जरूर सेयर करो कमे में जैसनी दोली को